लोकसवा चुनाव की तारीखों का एलान हो गया है सभी रानितिक पार्टिया जातिय समिक्रण और ख्षेत्रे मुद्दों को ध्यान में रखकर अपने परत्याशी मैदान में उतार रही हैं आज हम आपको पश्ची मुद्द परत्याशी की सबसे होट सीट के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर 19 अपरेल को पहले चुनाव में बद्दान होना है केराना में जहां भाजपा ने अपने मोजुद असान सच परदीप चौधरी को दूसरी बार चुनाव के मैदान में उतारा है तो वहीं सपा कॉंग्रेस कटबंदन की तरफ से सपा नेतरी इकरासन चुनाव लड़ रही है जाट और मुस्लिम भावले वाली सीट पर बसपा द्वारा ठाकूर परतियाशी उतारे जाने की खबर है कुछ दिन पहले कुछ मुद्दो को लेकर ठाकूर और गुज़र समाज के बीच हुए मतभेदों को बसपा भुनाने की तयारी में जुटी है माना जा रहा है कि स्थानी अस्तर पर भाजपा से नराज ठाकूर समुदाय के लोगों को साथने के लिए बसपा के राना सीट से स्रीपाल राना को उतार कर ठाकूर दलिद कट जोड बना सकती है जिसका सीधा नुकसान इंडिया कटबंदन की परतियाशी इकरासन को हो सकता है क्योंकि भाजपा से नराज ठाकूर समाज के लोग शिरपाल राना के चुनावी मदाने में उतरने के बाद इकरासन का साथ छोड़ कर बसपा की तरफ डायवट हो सकते हैं और यदि ऐसा होता है तो यह इंडिया कटबंदन के लिए जहां नुकसान दे साबित होगा तो महीं भाजपा के परतियाशी पद्रीब चोधी के लिए संजिवनी साबित होगा क्यरान लोकसवा में 16,92,000 मदाता हैं जिन में 11,5,000,000 के आसपास हिंदू और करीपोने 6,000,000 मुसलिम मदाता हैं इस लोकसवा पर मुसलिम दलित और जाट गुजर मदाता निर्नायक भुमिका में रहते आए हैं इसके लावा इस सिट पर ठाकूर सैनी ब्राहमन वैशे मदाताव की संख्या भी अच्छी खाजी है क्यरान लोकसवा पर 19 अप्रेल को यही मदाता अपने अपने परतियाश्यों का भविश्य तैय करेंगे जिसका नतीजा 4 जून को देखने को मिलेगा टिमनान यूपी के लिए सारंपुर से विकास कपिल